चलिए जानते हैं कैसे एक नई वर्कबुक बनाएँ। मौजूदा वर्कशीट के अंत में एक नई वर्कशीट जोड़ें। शीट वन का नाम बदलें और उसे वर्कबुक में सेव करें। नई वर्कबुक बनाने के लिए स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। माउस को ऑल प्रोग्राम्स पर ले जाएँ। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पर क्लिक करें। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007 पर क्लिक करें। एक नई वर्कबुक बनेगी बुक वन। मौजूदा वर्कशीट के अंत में एक नई वर्कशीट शामिल करने के लिए शीट टैब्स के अंत में इंसर्ट वर्कशीट टैब पर क्लिक करें। मौजूदा वर्कशीट के अंत में डिफॉल्ट नाम से नई वर्कशीट इंसर्ट हो जाती है। नाम बदलने के लिए sheet one, double click sheet one tab. अपनी इच्छानुसार शीट वन का नाम लिखें। वर्कबुक सेव करने के लिए ऑफिस बटन पर क्लिक करें और चुनें save. Save as dialog box दिखेगा। वर्कबुक सेव करने के लिए स्थान और फोल्डर का चयन करें। फोल्डर को खोलने के लिए उस पर डबल क्लिक करें। कॉम्बो बॉक्स फाइल नाम में अपनी इच्छानुसार वर्कबुक फाइल का नाम लिखें। Save as type drop down menu में से विभिन्न प्रकार के वर्कबुक का चयन करें। डिफॉल्ट रूप से ये एक्सेल वर्कबुक स्थापित हो जाएगी। वर्कबुक सेव करने के लिए सेव पर क्लिक करें और डायलॉग बॉक्स में से सेव एज को बंद करें। संक्षेप में, चलिए नीचे के चरणों में जानते हैं वर्कबुक बनाना, नई वर्कशीट इंसर्ट करना, वर्कशीट का नाम बदलना और वर्कबुक में सेव करना। चरण एक, स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। चरण दो, माउस को ऑल प्रोग्राम्स पर ले जाएँ। चरण तीन, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पर क्लिक करें। चरण चार, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007 पर क्लिक करें। चरण पाँच, शीट टैब्स के अंत में इंसर्ट वर्कशीट टैब पर क्लिक करें। चरण छह, शीट वन टैब पर डबल क्लिक करें। चरण सात, अपनी इच्छानुसार शीट वन का नाम लिखें। चरण आठ, ऑफिस बटन पर क्लिक करें और चुनें सेव।
चरण 9 स्थान और फोल्डर का चयन करें। चरण 10 कॉम्बो बॉक्स फ़ाइल नाम में फ़ाइल का नाम लिखें। चरण 11 save as type drop down सूची में विभिन्न प्रकार की वर्कबुक का चयन करें। चरण 12 सेव पर क्लिक करें।